Welcome to online study. आज की ऑनलाइन स्टडी में हम लोग पढ़ेंगे RC coupling amplifier के बारे में, ठीक है। जैसा कि मैंने प्रीवियस लेक्चर में भी पढ़ाया था थ्री टाइप्स के कपलिंग के बारे में, RC coupling, transformer coupling, direct coupling. बस उसमें मैंने इंट्रोडक्शन दिया था, लेकिन अब हम उसके बारे में डेप्थ में स्टडी करेंगे कि होता क्या है। तो सबसे पहला कपलिंग है RC coupling, और इसी कपलिंग का ज़्यादा यूज़ करते हैं, ठीक है, जिसका नाम होता है रेजिस्टेंस कैपेसिटेंस कपलिंग। हिंदी में इसको कहते हैं प्रतिरोध संधारित्र युग्मन। ये होता क्या है, इसको RC coupling क्यों कहते हैं, इस चीज़ को समझेंगे। लेकिन इस चीज़ को समझने के लिए पहले मुझे इसके कंस्ट्रक्शन को देखना पड़ेगा। कंस्ट्रक्शन से मुझे चीज़ें ज़्यादा क्लियर होगी। इसके लिए आप कंस्ट्रक्शन देखो, ये देखिए कंस्ट्रक्शन है, ठीक है ना। इसमें आप ध्यान से देखो तो ये क्या दिख रहा है आप लोग को, सिंगल स्टेज एम्पलीफायर दिख रहा है। ये भी क्या है, सिंगल स्टेज एम्पलीफायर है, ठीक है ना। अब इस सिंगल स्टेज एम्पलीफायर में तीन तर, यहाँ पे तीन कैपेसिटर भी लगे हुए हैं, सी सी, सी ई और इधर सी आई। यहाँ से हम इनपुट एसी सप्लाई दे रहे हैं, ठीक है। और ये वीसीसी, ये जो वीसीसी है वो क्या कर रहा है, ये दोनों स्टेजेस एम्पलीफायर को डीसी बाइसिंग प्रोवाइड करता है, ठीक है ना। अगर इस सिंगल स्टेज एम्पलीफायर को देखें तो ये तो पोटेंशियल डिवाइडर सर्किट है, हाँ ठीक है पता है, पोटेंशियल डिवाइडर सर्किट है तो आर वन आर टू तथा आर ई क्या प्रोवाइड करता है, बाइसिंग रेजिस्टेंस, बाइसिंग प्रोवाइड करता है ना। पोटेंशियल डिवाइडर सर्किट का हम यूज़ इसलिए करते हैं क्योंकि ये वही सर्किट होता है जो एम्पलीफायर की तरह एक एम्पलीफायर की तरह वर्क करता है। यानी कि जब भी हमें ट्रांजिस्टर से एम्पलीफायर की तरह वर्क कराना होता है तो उस समय सबसे बेस्ट बायसिंग सर्किट होता है पोटेंशियल डिवाइडर बायस सर्किट, क्योंकि इसमें जो आपका ऑपरेटिंग पॉइंट होता है वो एक्टिव रीजन के मिड में फिक्स होता है और बाकी बायसिंग सर्किट में नहीं होता। R one R two divider, ये पोटेंशियल डिवाइडर का काम कर रहा है, ठीक है। आउटपुट हमें कहाँ मिलता है, इस आरसी पे मिलता है, ठीक है ना। आउटपुट हमें कहाँ मिलता है, इस आरसी के थ्रू मिलता है। अब इसमें आप लोग ध्यान से देखो बच्चों कि इस यानी कि जो पहले स्टेज का जो आउटपुट है वो आरसी पर प्राप्त हुआ, तो यहाँ से प्राप्त सिग्नल को हम लोग दूसरे स्टेज, ये दूसरा स्टेज है ना, दूसरे स्टेज के इनपुट पर किससे किससे कनेक्ट करते हैं, कपलिंग कैपेसिटर के थ्रू कनेक्ट करते हैं, ठीक है ना। यही रीज़न है कि इसका नाम RC coupled amplifier रखा गया है, क्योंकि इसमें कपलिंग रेजिस्टेंस इस आउट मतलब ये कि आरसी के थ्रू, मतलब कि जो कपलिंग होता है वो किसके थ्रू करते हैं, कैपेसिटर के थ्रू। और कहाँ से करते हैं, पहले स्टेज के आउटपुट जो कि रेजिस्टेंस पर यानी कलेक्टर रेजिस्टेंस पर प्राप्त होता है वहाँ से हम लोग कपल करते हैं, ठीक है। अब इस चीज़ में, इस सर्किट में एक चीज़ आप देखो कि सी कैपेसिटर है। सी क्या होता है, बाईपास कैपेसिटर होता है। बाईपास कैपेसिटर क्या करता है, तो बाईपास कैपेसिटर जो यहाँ से इस ट्रांजिस्टर से इसके थ्रू जो एसी सिग्नल आ रही है, एसी कंपोनेंट्स आ रही है, उसको क्या करता है, वो अपने से एक पाथ प्रोवाइड करके ग्राउंड ग्राउंड से बाईपास कर देता है। अगर ऐसा ना हो तो देखिए होता है क्या, सपोज करिए ये बाइसिंग कैपेसिटर ना लगा हो तो जो एसी कंपोनेंट यहाँ से आई, यहाँ से एसी कंपोनेंट, वो क्या करेगी, इस पे वोल्टेज ड्रॉप होगा, उसके कारण आई आ रही, ठीक है, वो वोल्टेज ड्रॉप होगा तो वो क्या करेगा, इस इनपुट को इनपुट वोल्टेज पर इफेक्ट डालेगा, यानी कि निगेटिव फीडबैक का काम करने, ये निगेटिव मिलने लगेगा। निगेटिव फीडबैक क्या करता है, वोल्टेज गेन को रिड्यूस करता है। कैसे रिड्यूस करता है ये देखिए, आपको पता है एमीटर से बेस एमीटर के बीच की voltage V B is equals to V B minus V होती है, आप जानते हो। यहाँ पर वोल्टेज ड्रॉप के कारण जो वोल्टेज है वी ई है ना, जैसे जैसे यहाँ पे वोल्टेज बढ़ती चली जाएगी, यहाँ पे आप देखो इसका डिफरेंस कम होता जाएगा और वो वी बी की वैल्यू क्या हो जाएगी, रिड्यूस हो जाएगी, ठीक है ना। अब ठीक है, ये चीज़ समझ में आ गई, लेकिन ये कैपेसिटर के थ्रू कैसे पॉसिबल है? कैपेसिटर के केस में बच्चों आप जानते हो, कैपेसिटर के केस में मैं बताऊं कि एक्स एक्स सी आप निकाल रहे हो ना, one upon two pi F C होता है, ठीक है। एसी के केस में फ्रिक्वेंसी हाई फ्रिक्वेंसी है, तो अगर ये हाई होगी तो जाहिर सी बात है ये कम होगा, ये कम होगा, इसकी वैल्यू बहुत कम होगी। इसकी वैल्यू अगर, यानी ये क्या है आपका कैप, जो कैपेसिटर है उसका कैपेसिटेंस है, इसकी वैल्यू कम होगी तो ये शॉर्ट सर्किट की तरफ बिहेव करेगा। जब शॉर्ट सर्किट की तरफ बिहेव करेगा तो ये एसी के लिए अपना पाथ प्रोवाइड कर देगा, पाथ प्रोवाइड करेगा तो यहाँ से एसी मूव करते हुए यूँ ग्राउंड की ओर चली जाती है, जिससे कि एसी का इफेक्ट इसमें नहीं हो पाता, ठीक है। ये बात समझ में आ गई आप लोग को। और ये जो कपलिंग कैपेसिटर है ये क्या करता है, आप कपलिंग कैपेसिटर देखिए करता है क्या, यहाँ से जो मैं आउटपुट मिल रही है ना, इसमें एसी के साथ साथ कुछ कुछ डीसी भी मान लीजिए है, तो वो एसी को तो अलग करके मतलब इसमें दूसरे स्टेज दूसरे एम्पलीफायर को तो प्रोवाइड कर देता है, लेकिन डीसी को रोक देता है। किसी कारण से यहाँ से डीसी भी अगर मिक्स है तो उस डीसी को रोक देता है। कैसे रोक देता है, इसके पीछे देखिए रीज़न क्या होता है, कैसे करता है। आपको पता है इस केस में भी देखो X is equals to one upon two pi F C, frequency ज़्यादा एसी के केस में इसकी वैल्यू कम होगी तो शॉर्ट सर्किट की तरह बिहेव करेगा तो आराम से करंट फ्लो होने लगती है, ठीक है ना। लेकिन अगर मान लीजिए यानी कि एसी को पास कर दिया, दूसरे एम्पलीफायर को ये प्रोवाइड कर दिया, लेकिन अगर हम लोग डीसी की बात करें तो डीसी के केस में, डीसी केस में मान लीजिए फ्रीक्वेंसी जीरो है तो उस केस में जो एक्सी है ना वो इनफाइनाइट हो जाएगा। इनफाइनाइट हो जाएगा तो ओपन सर्किट की तरह बिहेव करेगा, ओपन सर्किट की तरह बिहेव करने का मतलब कोई करंट ही नहीं फ्लो हो रही है, तो वो डीसी को क्या कर देता है, रोक देता है। अब यही सिग्नल, यही जो यहाँ से प्राप्त आउटपुट सिग्नल है वो यहाँ पे जाएगी तो इसमें केवल एसी प्राप्त होती है, डीसी नहीं, क्योंकि डीसी के लिए ये रोक देता है, इसीलिए इसको ब्लॉकिंग कैपेसिटर भी कहते हैं। ये भी दूसरा सिंगल स्टेज आपका कह लीजिए ट्रांजिस्टर है, R one R two R E bypass, ये बाइसिंग रजिस्टर है, ठीक है ना, वही वही चीज़ें हैं जो उसमें है, है ना। आर सी यहाँ पे हमें फाइनल आउटपुट प्राप्त होती है, फाइनल आउटपुट हमें लोड आर एल के थ्रू हम आउटपुट वोल्टेज प्राप्त कर लेते हैं, ठीक है बच्चों। ये बात आप लोगों को समझ में अब चूँकि ये जो RC coupled amplifier है इसमें दो सिंगल स्टेज ट्रांजिस्टर का यूज़ करके बनाया गया है। अब जैसे जैसे जितना हमें वोल्टेज गेन की ज़रूरत होगी उतना बनाया जाएगा। हम वर्किंग की बात करते हैं, उतना हम लोग सिंगल स्टेज एम्पलीफायर को कनेक्ट करते हैं। किसी किसी में तो तीन चार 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 पाँच पाँच सिंगल स्टेज एम्पलीफायर को कनेक्ट करते हैं। तो ये तो एक छोटा सा बस दो सिंगल स्टेज को कनेक्ट करके मैंने बनाया हुआ है, ठीक है। यहाँ पे भी जो कैपेसिटर लगा है वो भी यहाँ से एसी तो पास कर रहा है, लेकिन किसी तरीके से मान लीजिए बाइसिंग के कारण डीसी मिक्स भी होता है तो उसको वो रोक देता है, डीसी को यहाँ से जाने नहीं देता, एसी को ही बस देता है, एसी को ही प्रोवाइड करता है, है ना। अब अगर वर्किंग देखें तो वर्किंग के लिए बच्चों कुछ नहीं है। देखिए यहाँ से जैसे हम जो एसी दे रहे हैं, ठीक है, अब एसी दे रहे हैं तो ये क्या करता है, ट्रांजिस्टर उसको एम्पलीफाई करता है और एम्पलीफाइड करके हमें आउटपुट, एम्पलीफाइड आउटपुट सिग्नल देता है, जिससे कि हमें वोल्टेज गेन भी इंक्रीज प्राप्त होती है। किस पे प्राप्त होगी, कलेक्टर पे, यानी आरसी के थ्रू प्राप्त होगी। अब यहाँ से जो एम्पलीफाइड सिग्नल है वो कपलिंग कैपेसिटर के थ्रू दूसरे सिंगल स्टेज ट्रांजिस्टर को प्राप्त होती है। दूसरा सिंगल स्टेज ट्रांजिस्टर क्या कहता है, फिर से जो यहाँ से मुझे एम्पलीफाइड सिग्नल मिली है ना उसको फिर से वो उस पर वर्क करता है और वर्क करने के बाद अब जो सिग्नल मिलेगी मुझे और भी एम्पलीफाइड मिलेगी, और भी एम्पलीफाइड मिलेगी तो जाहिर सी बात है इसकी गेन तो और भी हमें मिलेगी ना, यानी कि पहले के कंपैरिजन हमें इसकी गेन इंक्रीज प्राप्त होती है। तो ये देखिए नोट्स में भी मैंने लिखा है कि जब एसी सिग्नल को पहले स्टेज की बेस पर अप्लाई किया जाता है, भाई बेस पे ही अप्लाई किया जाता है, यहाँ से भी देखिए मैंने बेस पे ही तो अप्लाई किया है ना, यहाँ भी जो दूसरे स्टेज का आउटपुट है वो नहीं, पहले स्टेज का जो आउटपुट है वो दूसरे स्टेज के इनपुट के बेस पर अप्लाई किया गया है ना। तो वही लिखा है जब एसी सिग्नल को पहले स्टेज की बेस पर अप्लाई किया जाता है तो यह एम्पलीफाइड होकर कलेक्टर रेजिस्टेंस आरसी पर प्राप्त होता है, ठीक है। आरसी पर प्राप्त इस एम्पलीफाइड सिग्नल को और अधिक एम्पलीफाइड करने के लिए इसे अगले स्टेज की बेस पर एक कपलिंग कैपेसिटर के माध्यम से देते हैं, वही है। इस प्रकार दूसरा स्टेज सिग्नल को और अधिक एम्पलीफाई करता है। इस प्रकार कई स्टेजेस प्रयोग में लाकर सिग्नल को अधिक एम्पलीफाई किया जा सकता है और हमें फाइनली वोल्टेज गेन ज़्यादा प्राप्त करना होता है। और ये एक ऐसा मतलब कि एम्पलीफायर होता है जिसको ज़्यादातर ऑडियो रिकॉर्डर रिकॉर्डर में ज़्यादा यूज़ किया जाता है, ठीक है। तो इतनी बातें आप लोग को मुझे लगता है समझ में आ गई होगी। अब नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग फ्रिक्वेंसी रिस्पॉन्स कर्व को देखेंगे, इसके एडवांटेज देखेंगे, ठीक है, मेरिट्स देखेंगे, डिमेरिट्स देखेंगे। तब तक के लिए thank you.